अगर तुम्हारा CBT2 भी क्लियर हो जाता है तो तुम्हें साइको टेस्ट के लिए बुलाया जाता है जिसमें कुल 5 बेटरी टेस्ट होते हैं और तुम्हें प्रतेक में 42 नंबर या 42 परसेंट लाना अनिवार ये होता है इस टेस्ट की इंपोर्टेंस इसलिए भी ज़्यादा होती है क्योंकि तुम्हारी बनने वाली फाइनल बेरिट में इसका 30 परसेंट इससा जाता है memory टेस्ट में तुम्हारी खोपड़ी की हार्ट डिस्ट, following direction में तुम्हारा अनुशाशन, depth perception में तुम्हारी दिमाग की गहराई, concentration में एकागरता और perception टेस्ट में तुम्हारे अनुमान लगाने की शमता का परिक्षन किया जाता है जैसे धाई मिनिट तक 15 स्टेशन दिखाने के बाद तुम से पूछा जाता है कि मिया सिटी से जोनी नगर की ओर जाते हुए दूसरा स्टेशन कौन सा आता है या बहुत से आकड़े दिखा कर तुम से पूछा जाता है कि बताओ जेने लिया डिसुजा की एज कितनी थी या फिर तुम्हें चार आकड़े दिखा कर पूछा जाता है कि दी गई आकड़े में से विशम को छाटिए अगर तुम्हारा साइको टेश भी क्लियर हो जाता है तो तुम्हें डोक्यूमेट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाता है जहां सरकारी करमचारी माइक्रोस्कोप लगा कर ये चेक करते हैं कि तुम्हारी डिग्रेश भी करते हैं